अभी इशू इतना ही है कि क्या इस केस में places of worship act attract होता है कि नहीं होता है, और क्या जो हमारा केस है वो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से बाधित है कि नहीं है। हमारे जो प्लेंट के 36 पैराज हैं, अभी तक उन्होंने वहाँ तक उसको पढ़ा है। अब आगे वो अपने सबमिशंस कोर्ट के सामने रखेंगे।
एएसआई सर्वे की मांग करने वाले हैं क्या आप लोग?
नहीं, अभी हम ऐसा कोई सर्वे की मांग नहीं करने वाले हैं। अभी हमारा सिर्फ और सिर्फ कंसंट्रेशन इस पे है कि हम कैसे भी करके मेंटेनेबिलिटी के इशू को जीतें और अपनी बात कोर्ट को कन्वे करें।
Gyanvapi मामले पर आज एक महीने बाद जिला जज कोर्ट में सुनवाई शुरू हो रही है। हमारे साथ जो प्रमुख वकील है हिंदू पक्ष के vishnu jain, वो है। विष्णु जी, आज क्या उम्मीद की जानी चाहिए, कोर्ट में क्या होगा?
देखिए, मुस्लिम पक्ष को अपना आर्ग्यूमेंट कंटिन्यू करना है। उन्होंने पास दो हियरिंग्स पर अपना आर्ग्यूमेंट किया है, अब उनको अपना आर्ग्यूमेंट फर्दर कंटिन्यू करना है और जब उनका आर्ग्यूमेंट मेंटेनेबिलिटी पे ख़त्म हो जाएगा तब हम अपनी बहस शुरू करेंगे। अभी इशू इतना ही है कि क्या इस केस में places of worship act attract होता है कि नहीं होता है, और क्या जो हमारा केस है वो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से बाधित है कि नहीं है। हमारे जो प्लेंट के 36 पैराज हैं, अभी तक उन्होंने वहाँ तक उसको पढ़ा है। अब आगे वो अपने सबमिशंस कोर्ट के सामने रखेंगे और जब उनकी बात खत्म हो जाएगी तो हम अपनी बात उसका जवाब देंगे।
एएसआई सर्वे की मांग करने वाले हैं क्या आप लोग?
नहीं, अभी हम ऐसा कोई सर्वे की मांग नहीं करने वाले हैं। अभी हमारा सिर्फ और सिर्फ कंसंट्रेशन इस पे है कि हम कैसे भी करके मेंटेनेबिलिटी के इशू को जीतें और अपनी बात कोर्ट को कन्वे करें, और जब मेंटेनेबिलिटी का इशू हम जीत लेंगे, अपनी बात रख लेंगे, उसके बाद हम एएसआई सर्वे अपने क्लाइंट से मिलकर डिसाइड करेंगे कि हमें करना है कि नहीं।
एक ही सर्वे फुटेज लीक होने का मामला प्रोमिनेंटली डिस्कस हुआ 30 मई के आसपास जब ये फुटेज दी गई थी, इसको कैसे टैकल करेंगे कोर्ट में?
देखिए, जहाँ तक फुटेज लीक होने का मामला है, हमारे क्लाइंट से ना हमने किसी ने कोई लीक नहीं किया है, और अगर कोई लीकेज हुआ है, मुस्लिम पक्ष उसको एक ऑब्जेक्शन बनाना चाहता है, उसको एक पॉइंट बनाना चाहता है, तो वो फ्री अपनी बात कोर्ट में रखें और कोर्ट जैसा ऑर्डर करेगा हम उसको उसको अवॉइड करेंगे, हमें उसमें कोई दिक्कत नहीं है। पर जहाँ तक हमारे याचिकाकर्ताओं का सवाल है और हमारा सवाल है, हमने किसी ने कोई लीकेज नहीं किया।
खबरों के पीछे की खबर पहुंचाते हैं हम, आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम। Times now Navbharat को यूट्यूब पर लाइव देखिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाइए।